हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं IAS PCS prelims test लगा रहे हैं। इसमें कुछ हम लोग महत्वपूर्ण क्वेश्चंस देखेंगे, उनके आंसर्स। तो अभी तक हम लोग 18 टेस्ट ख़त्म कर चुके हैं, ये 19वां आपका टेस्ट है, ठीक है। इससे पहले जितने भी आपके टेस्ट ख़त्म हुए हैं वो सभी general studies के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची है उसी में डले हुए हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, क्या है पहला क्वेश्चन? वैश्विक पर्यावरण सुविधा, वैश्विक पर्यावरण सुविधा निम्नलिखित में से किसके लिए प्राथमिक वित्तीय तंत्र के रूप में कार्य नहीं करती है? क्या पूछ रहा है? कार्य नहीं करती है। मरकरी पर मिनामाटा अभिसमय इसके लिए करती है। जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र अभिसमय इसके लिए भी करती है। आर्द्रभूमि पर रामसर अभिसमय इसके लिए नहीं करती है। मरुस्थलीय स्थलीकरण का सामना करने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय इसके लिए भी करती है। तो इसमें आपका होगा पहले में सी ऑप्शन। क्या होगा? सी। वैश्विक पर्यावरण सुविधा की स्थापना रियो अर्थ समिट 1992 के दौरान पर्यावरणीय समस्याओं का सामना करने हेतु की गई थी। यह 18 एजेंसियों की एक भागीदारी है जिसमें संयुक्त राष्ट्र की संस्थाएं समेत बहुपक्षीय विकास Bank, राष्ट्रीय निकाय और अंतर्राष्ट्रीय NGOs लगभग 183 देशों के साथ मिलकर विश्व की गंभीर पर्यावरण समस्याओं का हल निकालने का प्रयास करती है। यह 5 प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सम्मेलन के लिए प्राथमिक वित्तीय तंत्र के रूप में कार्य करती है। पहला है आपका जैव विविधता सम्मेलन, दूसरा United Nations Framework Convention on Climate Change, तीसरा है Stockholm Convention on Persistent Organic Pollutant, चौथा है UN Convention to Combat Desertification, पांचवा है मिनीमाटा कन्वेंशन और मरकरी। ठीक है, इसमें क्या सी ऑप्शन था। क्वेश्चन है दूसरा, याद रखिए एक टेलीग्राम पर आपकी PDF मिल जाएगी, ठीक है, वहाँ से डाउनलोड करते रहिए। जितनी भी आपकी PDF होती हैं सभी टेलीग्राम पर डाल देता हूँ। क्वेश्चन है दूसरा, निम्नलिखित में से कौन से समझौते प्रोटोकॉल UNFCCC के तत्वाधान में हस्ताक्षरित किए गए? क्योटो प्रोटोकॉल, पेरिस समझौता। इसमें आपके दोनों कथन सही हैं। क्या है? दोनों कथन सही है।
इसके बारे में याद रखिए कि United Nations Framework Convention on Climate Change को 1992 में रियो डी जेनेरो के United Nations Conference on Earth and Development में हस्ताक्षर के लिए आयोजित किया गया था। Kyoto protocol COP 3 UNFCCC संधि पर हस्ताक्षर करने के बाद संधि के उद्देश्यों की पूर्ति करने के बारे में चर्चा करने के लिए UNFCCC के पक्षकारों ने सम्मेलन किया। 1995 तक देशों को यह एहसास हुआ कि कन्वेंशन में उत्सर्जन हेतु कटौती प्रावधान अपर्याप्त है। उन्होंने जलवायु परिवर्तन के प्रति वैश्विक प्रतिक्रिया को मजबूत करने के लिए वार्ता शुरू की और 2 साल बाद क्योटो प्रोटोकॉल को अपनाया। इसमें आपके दोनों कथन सही हैं। क्या होगा? C option. Question है आपका तीसरा, क्या है? कानकुन समझौते के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। यह अंतर्राष्ट्रीय समुदाय द्वारा जलवायु परिवर्तन की दीर्घकालिक चुनौतियों को सामूहिक एवं व्यापक रूप से समय पर संबोधित करने हेतु महत्वपूर्ण निर्णयों का एक समूह है। सही बात है। यह मरुस्थलीकरण को रोकने हेतु संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन से संबंधित है। ये आपका गलत है। इसमें केवल एक कथन आपका सही है। क्या है? केवल एक कथन सही है। 11 सितंबर 2010 को मैक्सिको के कानकुन में आयोजित UNFCCC United Nations Climate Change Conference के COP 16 सम्मेलन में इन समझौतों को अपनाया गया। इन समझौतों में ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए योजनाओं को अपनाने और विकासशील राष्ट्रों द्वारा स्वयं को जलवायु परिवर्तन के प्रभावों से सुरक्षित रखने एवं अपने स्थायी भविष्य का निर्माण करने जैसे महत्वपूर्ण उपायों पर बल दिया गया। ठीक है, इसमें आपका केवल एक सही था। क्वेश्चन है 14, क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी भारत के अभिप्रेत राष्ट्रीय तौर पर निर्धारित योगदान की प्रमुख विशेषताएं हैं? इसमें सही चुनना है। वर्ष 2005 के स्तर की तुलना में वर्ष 2030 तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन गहनता को 30 से 35% तक कम करना है। सही है। यह वर्ष 2030 तक अतिरिक्त वनों और वृक्ष आवरण के माध्यम से CO2 के समकक्ष 2.5 से 3 बिलियन टन का अतिरिक्त कार्बन सिंक तैयार करना, ये भी सही है। इसमें आपके दोनों कथन सही है। ठीक है, क्या होगा? C option.
क्वेश्चन है आपका 5, क्या है क्वेश्चन? हरित जलवायु निधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है, सही कथन चुनना है। हरित जलवायु निधि GCF विकासशील देशों को उनके ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को सीमित या कम करने तथा जलवायु परिवर्तन के प्रति अनुकूलन में सहायता करना, सही है। इसका गठन जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र के फ्रेमवर्क कन्वेंशन के पक्षकारों द्वारा वर्ष 2010 में किया गया था, ये भी सही है। 2015 में पेरिस समझौते पर हस्ताक्षर होने के बाद साथ ही GCF को समाप्त कर दिया गया है, ये आपका गलत है। इसमें क्या 1 और 2 आपका सही है। वर्ष 2015 में पेरिस समझौते की अवधि समाप्त हो गई थी, तो ग्रीन क्लाइमेट फंड द्वारा समझौते को कायम रखने और जलवायु परिवर्तन को 2 डिग्री सेल्सियस से कम रखने के लक्ष्य को की पूर्ति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस फंड में निवेश अनुदान ऋण, इक्विटी या गारंटी के रूप में किया जा सकता है। इसमें आपका 5 में ए ऑप्शन सही था, 1 और 2 कथन सही था। क्वेश्चन है 16, क्या है? राष्ट्रीय स्वच्छ विकास प्रणाली प्राधिकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और सही कथन चुनना है। इसकी स्थापना स्वच्छ विकास प्रणाली परियोजना हेतु मेजबान देश के अनुमोदन के अनुसार अनुरूप दिसंबर 2003 में की गई थी, सही है। बेहद स्तरीय CDM परियोजनाओं ने स्थानीय समुदायों हेतु सतत विकास गतिविधियों के समर्थन के लिए प्रमाणिक उत्सर्जन में कटौती की बिक्री करके 2% राजस्व जुटाने की प्रतिबद्धता व्यक्त की है, ये भी आपका सही है। क्योटो प्रोटोकॉल को की द्वितीय प्रतिबद्धता अवधि CDM परियोजनाओं में तेजी से वृद्धि हुई है, ये आपका गलत है। इसमें 1 और 2 कथन आपका सही है, ठीक है। भारत के पर्यावरण मंत्रालय ने स्वच्छ विकास तंत्र परियोजना की स्वीकृति प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करने के लिए राष्ट्रीय स्वच्छ विकास तंत्र प्राधिकरण की एक वेबसाइट लॉन्च की है। वेबसाइट परियोजनाओं के विभिन्न चरणों की निगरानी में मदद करेगी। क्योटो प्रोटोकॉल की दूसरी प्रतिबद्धता अवधि में CDM परियोजना की संख्या काफ़ी नीचे आई है, ठीक है। इसमें आपका बी ऑप्शन था सही।
क्वेश्चन छठवें का बी था। क्वेश्चन 7 क्या है? क्वेश्चन 7 है आपका, भारत में पर्यावरण प्रभाव आकलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? क्या है? सही कथन चुनना है। भारत में पर्यावरण प्रभाव आकलन EIA का उद्देश्य विकास परियोजनाओं के पर्यावरण पर संभावित प्रभावों की पहचान और मूल्यांकन करना है, सही है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत EIA अनिवार्य था, ये भी सही है। सभी औद्योगिक परियोजनाओं के लिए पूर्व व्यापक EIA आकलन आवश्यक होता है, ये आपका गलत है। इसमें 1 और 2 कथन आपका सही है। तीसरा गलत क्यों है? तीसरा कथन गलत क्यों? जिन परियोजना में विस्तृत पर्यावरण प्रभाव आकलन की आवश्यकता होती है उनमें शामिल है आपके जो परिदृश्य भूमि उपयोग के पैटर्न को बदलकर कार्यकारी और सेवारत जनसंख्या की सघनता का कारण बनता है, जिनमें खनिज और वन उत्पादों को सुनिश्चित आपूर्ति जैसी अपस्ट्रीम विकास गतिविधि या औद्योगिक प्रक्रिया विकास जैसी डाउनस्ट्रीम गतिविधि आवश्यक होती है। आगे है जिनमें खतरनाक पदार्थों का निर्माण, संचालन और उपयोग हो, जो पारिस्थितिकीय रूप से संवेदनशील क्षेत्रों के निकट स्थित शहरी क्षेत्रों, पहाड़ी पर्यटन, आगे स्थलों, वैज्ञानिक और धार्मिक महत्व के स्थानों के निकट स्थित हों, विभिन्न प्रकार के औद्योगिक उद्योगों वाला ऐसा औद्योगिक क्षेत्र जो सामूहिक रूप से पर्यावरण को पर्याप्त क्षति पहुंचा सकता हो, इनके लिए आवश्यक होती है। इसमें आपका बी ऑप्शन होगा 7 का, 1 और 2 कथन सही था। क्वेश्चन है 8, क्या है? जलवायु परिवर्तन के लिए राष्ट्रीय अनुकूलन कोष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। यह एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, सही है। नाबार्ड के अंतर्गत आने वाली अनुकूलन परियोजनाओं के कार्यान्वयन के लिए नाबार्ड राष्ट्रीय कार्यान्वयन इकाई है, ये भी सही है। आपके दोनों कथन सही हैं। क्या है? दोनों कथन सही है। इसमें होगा 8 में सी। ठीक है। क्वेश्चन है 9, क्या है? निम्नलिखित में से किन के लिए पर्यावरण प्रभाव आकलन आवश्यक होता है?
औद्योगिक परियोजनाओं के लिए, ताप विद्युत संयंत्र के लिए, नदी घाटी परियोजना, अवसंरचना तथा तटीय विनियमन क्षेत्र, परमाणु विद्युत संयंत्र, पांचों के लिए। ठीक है, क्या होगा इसमें? होगा आपका 9 का डी, पांचों के लिए, 1 2 3 4 पांचों के लिए। ठीक है, क्वेश्चन है 10, क्या है 10? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? क्या है, कौन सा कथन सही है? इस कानून को मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दिशा निर्देशों का कार्यान्वयन करने के लिए अधिनियमित किया गया था, ये सही है। यह कानून जम्मू एवं कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण भारत पर लागू होता है, ये आपका गलत है। पूरे भारत पर लागू होता है, जम्मू कश्मीर को भी शामिल किया गया। वैसे भी आप याद रखिए, अब हम लोग 2020 में बात कर रहे हैं, 2019 में जब से जम्मू कश्मीर से विशेष राज्य का दर्जा खत्म हुआ जम्मू कश्मीर का, अब वहाँ वो सभी प्रावधान लागू होंगे जो देश के अन्य राज्यों में होते हैं। अब कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, याद रखिए। ठीक है, तो इसमें आपका केवल एक कथन सही था। क्वेश्चन हमारा 11, क्या है 11? निम्नलिखित में से किन्हें वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत स्थापित प्रशासित किया जाता है? वन्यजीव अभ्यारण्य को, राष्ट्रीय उद्यान को भी किया जाता है, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र को नहीं किया जा सकता है, प्राणी उद्यान को भी किया जा सकता है। तो इसमें 1, 2 और 4 सही है। क्या है? 1, 2, 4 सही है, बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है अब हमारा 12, क्या है? निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। कोजी मेधा केंद्रपाड़ा भेड़, भेड़ की यह दुर्लभ और इकलौती प्रजाति है जो केवल उड़ीसा के तटीय जिलों में पाई जाती है। सही बात है। केंद्रपाड़ा भेड़ को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची 1 के अंतर्गत संरक्षण प्राप्त है। ये आपका गलत है, इसमें केवल एक सही है।
इनका उपयोग मुख्य रूप से मटन भेड़ का मांस उत्पादन के लिए किया जाता है। ये भेड़ वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत अनुसूची 1 में शामिल नहीं है। ठीक है, याद रखिए। केवल एक कथन 12 में सही था आपका। क्वेश्चन है 13। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO की हाल की एक रिपोर्ट में कहा गया कि पिछले 17 वर्षों में वैश्विक स्तर पर खसरे के मामलों में वृद्धि हुई है। खसरा के बारे में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। खसरा एक अत्यंत संक्रामक श्वसन रोग है, सही बात है। वैश्विक स्तर पर खसरे के मामलों की संख्या में हालिया में वृद्धि टीकाकरण कवरेज में अंतराल के कारण हुई है, ये भी सही है। खसरा भारत में मिशन इंद्रधनुष के अंतर्गत शामिल रोगों में से एक है, ये भी सही है। यानी कि 13 में आपका तीनों कथन सही है, ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है 14, चांग ई 4 मिशन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है और सही कथन चुनना है। यह लैंडर युक्त और रोवर रहित एक चंद्र मिशन है, गलत है। इसका उद्देश्य चंद्रमा के निकट के भाग में गहरे रंग के खनिजों की उपस्थिति का अध्ययन करना है, यह भी आपका गलत है। चंद्रमा की सतह से पृथ्वी पर सूचना हस्तांतरण करने के लिए एक रिक्त से सैटेलाइट स्थापित किया गया है, ये सही है। केवल 3 कथन इसमें सही है। चीन के चांग ई 4 मिशन में 2 रोबोट शामिल हैं, चांग ई 4 लैंडर और U2 rover. Lander सतह पर उतरने वाली अंतरिक्ष यान होता है जो सतह पर उतरकर अध्ययन करता है, जबकि रोवर सतह के ऊपर चक्कर लगाता है। इसका उपयोग अंतरिक्ष अन्वेषण वाहन के रूप में किया जाता है। ठीक है। हाल ही में चांग ई 4 मिशन को चंद्रमा के दूरस्थ भाग की सतह के अध्ययन के लिए भेजा गया है। यह चंद्रमा के दूरस्थ भाग का अध्ययन करने वाला पहला वैश्विक मिशन है। इस मिशन का लक्ष्य चंद्रमा के निकट के भाग का अध्ययन करना नहीं है। ठीक है, इसमें केवल 3 कथन सही था। क्वेश्चन है आपका 15, क्या है 15? बेदू नौवहन उपग्रह प्रणाली BDS के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। यह क्षेत्रीय नौवहन प्रणाली के रूप में कार्य करने के उद्देश्य से स्थापित उपग्रहों का एक समूह है जिसके दायरे में चीन और इसके आसपास का क्षेत्र शामिल है। गलत है। इसमें निम्न भूकक्षा में स्थापित कोई उपग्रह शामिल नहीं है, ये आपका सही है। पाकिस्तान बेदू नौवहन उपग्रह प्रणाली का उपयोग करने वाला बाह्य देश बन गया है, पहला बाह्य देश बन गया है, ये सही है। 2 और 3 आपका सही है।
बेदू नौवहन उपग्रह प्रणाली 35 उपग्रहों का एक समूह है जिसमें 5 भूस्तर कक्षा उपग्रह, 3 आनत भू समकालिक कक्षा उपग्रह, 27 मध्यम भू उपग्रह शामिल हैं, जो पूरे विश्व को अपने दायरे में शामिल करता है। इनमें निम्न भू कक्षा में स्थापित कोई उपग्रह शामिल नहीं है। ठीक है, तो इसमें था आपका बी ऑप्शन, 2 और 3 सही था। क्वेश्चन है 16, क्या है क्वेश्चन? इनमें पोर्ट ब्लेयर के तत्कालीन जिमखाना ग्राउंड में राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया वर्ष 1943 में। इन्होंने सुझाव दिया था कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का नाम क्रमशः शहीद और स्वराज द्वीप कर दिया जाए। हाल ही में इनके सम्मान में अंडमान और निकोबार के तीनों द्वीप का नया नामकरण किया गया है। ये थे आपके सुभाष चंद्र बोस। क्या है? सुभाष चंद्र बोस। जैसा कि आपको पता हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंडमान और निकोबार के 3 द्वीपों के नए नाम घोषित किए। इन 3 द्वीपों में आपके रॉस आइलैंड, नील आइलैंड और हेवलॉक आइलैंड का नाम बदलकर क्रमशः नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन है आपका 17, हाल ही में भारत ने ईरान के रणनीतिक चाबहार बंदरगाह के परिचालन का कार्यभार ग्रहण किया है। निम्नलिखित में से किन तरीकों से चाबहार बंदरगाह भारत के लिए उपयोगी हो सकता है? यह भारत को पाकिस्तानी मार्ग का प्रयोग किए बिना अफगानिस्तान तक माल बेचने का अवसर देता है, सही है। यह अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे तक पहुंच हेतु भारत के लिए एक प्रमुख सहायक बंदरगाह के रूप में काम करेगा, सही है। यह चीन की तथाकथित स्टिंग ऑफ पर्ल रणनीति का प्रतिकार करने में मदद करेगा, ये भी सही है। यानी कि 17 में आपके तीनों कथन सही है, ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है 18, क्या है? 26वीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कॉन्फ्रेंस कांग्रेस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यह विज्ञान और प्रौद्योगिकी संचार परिषद के तहत आयोजित एक कार्यक्रम था, सही है। इसे औपचारिक के साथ साथ गैर औपचारिक विद्यालय प्रणाली से जुड़े बच्चों के लिए आयोजित किया जाता था, ये भी सही है। इस वर्ष NCSC का विषय स्वच्छ हरित और स्वच्छ राष्ट्र के लिए विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं नवाचार था, ये भी सही है। यानी कि 18 में आपके तीनों कथन सही है, डी ऑप्शन होगा। क्वेश्चन है 19, भारत में वर्ष 2022 में देश के 75वें वर्षगांठ स्वतंत्रता वर्ष के दौरान 22वें G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। कब? 2020 में, सॉरी 2022 में। भारत 2022 में 22वें G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। क्या करेगा? मेजबानी करेगा। G20 शिखर सम्मेलन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। G20 शिखर सम्मेलन एक अंतर्राष्ट्रीय मंच है जो वार्षिक रूप से आयोजित किया जाता है, सही है। G20 शिखर सम्मेलन का मेजबान देश पूरे वर्ष समूह का नेतृत्व करता है, ये भी सही है। शिखर सम्मेलन केवल वैश्विक समष्टि आर्थिक मुद्दों पर केंद्रित होता है, ये आपका गलत है। केवल बी ऑप्शन मतलब 1 और 2 सही है। G20 शिखर सम्मेलन एक अंतर्राष्ट्रीय मंच है जो वार्षिक रूप से आयोजित होता है। शिखर सम्मेलन में 20 देश, कौन कौन से हैं 20 देश? Argentina, Australia, Brazil, Canada, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, इंडोनेशिया, इटली, जापान, मैक्सिको, दक्षिण कोरिया, दक्षिण अफ्रीका, रूस, सऊदी अरब, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ के राष्ट्र प्रमुख और सरकार प्रमुख भाग लेते हैं। इसके अतिरिक्त आमंत्रित अतिथि देशों के नेता और आमंत्रित अतिथि अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि भी शिखर सम्मेलन में भाग लेते हैं। G20 शिखर सम्मेलन का मेजबान देश सितंबर से लेकर अगले वर्ष के नवंबर तक एक वर्ष के लिए G20 के अध्यक्ष के रूप में समूह का नेतृत्व करता है। G20 शिखर सम्मेलन में न केवल व्यापक आर्थिक और व्यापारिक बल्कि वैश्विक मुद्दों की एक विस्तृत श्रृंखला पर ध्यान केंद्रित करता है जिनका वैश्विक अर्थव्यवस्था पर व्यापक प्रभाव पड़ता है। ठीक है, इसमें थे आपका 1 और 2 कथन सही था, यानी कि बी ऑप्शन सही था। क्वेश्चन है आपका 20, निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के साथ IGOT नामक कार्यक्रम पेश किया गया? कौन सा? एकीकृत सरकारी ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम। इसमें होगा सुशासन हेतु सक्षम सिविल सेवा, ये ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है आपका 21, टेली रोबोटिक सर्जरी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। टेली रोबोटिक सर्जरी में रोबोट के माध्यम से नियंत्रित उपकरणों का उपयोग करके दूरस्थ स्थानों से रोगी की सर्जरी की जाती है, ये सही है। भारत मानव पर एक टेली रोबोटिक कोरोनरी सर्जरी करने वाले विश्व का पहला देश बन गया है। ये आपका सही है। 21 में आपके दोनों कथन सही है, यानी कि सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है आपका क्या है 22, निम्नलिखित में से कौन ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स जारी करता है? कौन करता है? जर्मन वॉच। ठीक है, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स आपका जर्मन वॉच जारी करता है। बी ऑप्शन सही है। ठीक है, क्वेश्चन है आपका 23, क्या है क्वेश्चन है 23, गवाह संरक्षण योजना 2017 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। इस योजना में खतरे की धारणा के अनुसार गवाहों को 3 श्रेणियों में विभाजित किया गया है। सही है। भारत की संचित निधि के अंतर्गत एक गवाह संरक्षण कोष स्थापित किया जाएगा। ये आपका गलत है, केवल एक कथन आपका सही है। गवाह संरक्षण योजना में गवाहों के जीवन के खतरे के आधार पर इन्हें 3 श्रेणी में रखा गया। श्रेणी ए, ऐसे मामले जिनकी जांच के दौरान या जांच के बाद गवाह या उसके परिवार के सदस्यों के जीवन को गंभीर खतरा हो। श्रेणी बी में ऐसे मामले जहां जांच के दौरान या मुकदमे के विचारण के दौरान गवाह या उसके परिवार के सदस्यों की प्रतिष्ठा, सुरक्षा तथा संपत्ति को खतरा हो। श्रेणी बी, ऐसे मामले जहां गवाह उसके परिवार के सदस्यों पर जांच या मुकदमे की सुनवाई के दौरान प्रतिष्ठा या संपत्ति के उत्पीड़न का खतरा बढ़ता हो। ठीक है, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा एक गवाह संरक्षण कोष स्थापित किया जाएगा। इस कार्यक्रम के लिए आवश्यक धन इस कोष से किए जाएंगे। ठीक है, इसमें केवल एक सही था आपका। क्वेश्चन है 24, निम्नलिखित में से किस राज्य में श्री पूर्णाथेसा मंदिर स्थित है? यह है आपका केरल में। कहाँ है? केरल में। क्वेश्चन है आपका 25, क्या है क्वेश्चन? प्रत्येक वर्ष 6 दिसंबर को निम्नलिखित में से किसकी पुण्यतिथि मनाने के लिए महापरिनिर्वाण दिवस मनाया जाता है? BR Ambedkar साहब की। क्या है? BR Ambedkar साहब की। याद रखना, डॉक्टर अंबेडकर को भारतीय संविधान के पिता के रूप में जाना जाता है। वह एक न्यायवादी, अर्थशास्त्री, राजनीतिक और एक समाज सुधारक थे डॉक्टर BR Ambedkar साहब। तो ये आपका 19वां टेस्ट था। आगे हम लोग इसी तरह के क्वेश्चंस और भी देखेंगे। ठीक है।